So hello everyone, JSSC GURUKUL के सभी मेंबर वासियों की तरफ से आप सभी को जोहार अभिनंदन व्यक्त करते हैं। आज के इस सेशन के माध्यम से हम लोग जैसा कि पलामू जिला में चौकीदार की भर्ती आई हुई है, तो उसी के रिगार्डिंग पलामू चौकीदार भर्ती के लिए फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, इस सब के विषय में हम लोग संपूर्ण जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। सबसे पहली बात कि ये फॉर्म आप लोग को मिलेगा कहाँ, तो इस फॉर्म को यदि आप लोग प्राप्त करना चाहते हैं सो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आप लोग को मिल जाएगा व्हाट्सअप ग्रुप का। JSSC GURUKUL VACANCY UPDATE के नाम से एक व्हाट्सअप ग्रुप बना हुआ है, जिसमें कि सभी प्रकार के आप लोग के छोटे बड़े तमाम जानकारियाँ वैकेंसी से रिलेटेड आप लोग के सबसे पहले वहाँ पे दिए जाते हैं। तो आप लोग सबसे पहले उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, उसी ग्रुप में आप लोगों को इसका फॉर्म मिल जाएगा। उस फॉर्म को आप लोग को प्रिंट आउट सबसे पहले करवा लेना है। प्रिंट आउट करवाने के बाद चलिए आप लोग को क्या करना है, जैसा कि एक कैंडिडेट के द्वारा ये फॉर्म देख पा रहे होंगे भरा गया है। सबसे पहले यहाँ पे एक देख पा रहे होंगे इस स्पेस पे आप लोग को अपना एक पासपोर्ट साइज रंगीन फ़ोटो, ज़्यादा दिन पुराना नहीं होना चाहिए, जिससे आप लोग को पता चले कि हाँ आप ही हैं, तो ज़्यादा पुराना फ़ोटो यहाँ पे नहीं लीजिएगा। एक फ़ोटो यहाँ पे आप लोग को इस प्रकार से साथ देना है। एक फ़ोटो लेने के बाद आप लोग को क्या करना है, जैसे इस कैंडिडेट का नाम है विनोद कुमार, तो फ़ोटो यहाँ पे चिपकाने के बाद इस प्रकार आप लोग को यहाँ पे सेंड कर देना है। हिंदी या जैसे भी आप लोग सक्षम है उस प्रकार सेंड कर देना है। आधा सिग्नेचर आप लोग के फ़ोटो के बाहर होना चाहिए, आधा सिग्नेचर आप लोग के फ़ोटो के ऊपर होना चाहिए। वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है स्व अभिप्रमाणित, यानी कि अपने फ़ोटो के ऊपर आप लोग को सेंड करना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं गृह जिला का नाम पूछा गया है, तो अपना जिला का नाम यहाँ पे आप लोग को भर देना है पलामू। अंचल का नाम, अंचल का नाम देखिए कैंडिडेट का क्या चाहिए, सदर मेदिनी नगर। आवेदित बीट क्षेत्र का नाम, आवेदित बीट क्षेत्र का नाम देखिए इस कैंडिडेट का क्या है, और ये चीज़ आप लोग को कहाँ से मिलेगा, तो ये सारे आप लोग को फॉर्म में इसका जानकारी सारा चीज़ दिया गया है। देखिए ये हो गया एक आवेदित बीट संख्या क्षेत्र का नाम खनवा है, बीट संख्या इसका टू ओब्लिक वन है, ग्राम का नाम यहाँ पर देखिए, इसके बाद यहाँ पे आप लोग को ग्राम का नाम, ग्राम भी इसका देखिए खनवा है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को थाना का नाम लिख देना है। और ये बीट संख्या हो गया आवेदित बीट क्षेत्र, ये कहाँ पे मिलेगा, तो ये आप लोग को फॉर्म में मिलेगा। ये देख सकते हैं ये अठारह पेज का जो आप लोग का फॉर्म है, इसी फॉर्म में जब आप लोग नीचे यहाँ पे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो जस्ट इस फॉर्म के नीचे यहाँ पे आप देख सकते होंगे इसका सारा यहाँ चीज़ विवरण दिया गया है। फॉर्म का PDF नहीं है तो ये भी आप लोग को व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दिया जाएगा इसका भी। देखिए यहाँ पे अंचल का नाम देखिए, अंचल सदर मेदिनी नगर, थाना का नाम सदर मेदिनी नगर, और इसी बीट संख्या को वहाँ पे टू ओब्लिक वन के रूप में लिखा गया है। रिक्त बीट संख्या जो क्षेत्र है उसमें यहाँ पे आप लोग को ये वाला क्षेत्र लिखना है। उसके बाद बीट संख्या ग्राम नेम, तो यहाँ पे आप लोग का जो गांव का नाम है उस गांव का नाम आप लोग को लिखना है। और हाँ, जिन कैंडिडेट का गांव का नाम बीट संख्या नहीं दिया हुआ है उसके लिए भी आप लोग को बताया जाएगा कि आप लोगों को क्या करना है। सबसे पहले इस सिंपल तरीके से जो फॉर्म भरा जा रहा है उसको पहले मैं यहाँ पे बता देता हूँ।
उसके बाद जिस कैंडिडेट का बीट संख्या, गांव का नाम, बीट क्षेत्र संख्या हो गया, बीट क्षेत्र का नाम, ये सब नहीं दिया गया है तो उसको क्या करना है। आप ये मत समझिए कि हम फॉर्म भर ही नहीं सकते, नहीं, आप भी फॉर्म भर सकते हैं, बट उसके लिए आप लोग को क्या वहाँ पे लिखना होगा उसका भी जानकारी दिया जाएगा। वो चीज़ यहाँ, यहाँ का सेक्शन भरने के बाद यहाँ पे अगला सेक्शन देखिए, अभ्यर्थी का नाम पूछा जा रहा है। अभ्यर्थी का नाम क्या चाहिए, देखिए विनोद कुमार। सबसे पहले आप लोग को हिंदी में लिखना है और बड़े अक्षर में लिखना है। उसके बाद अंग्रेजी में, अंग्रेजी में जो सारा बड़ा बड़ा अक्षर में कैपिटल में लिखना है, जैसे विनोद कुमार तो V I N O D K U M A R, बड़ा बड़ा अक्षर में। उसके बाद यहाँ पे देखिए पिता का नाम ललित महतो, इनके पिताजी का नाम है। ठीक उसी प्रकार हिंदी में लिख देना है और अंग्रेजी में सारा अक्षर बड़ा बड़ा में लिखना है। यदि यहाँ पे कोई जैसे कि महिला भर रही है और वहाँ पे आप लोग को पति का नाम देना है तो पति के नीचे इस प्रकार टिकोट कीजिएगा, जैसे यहाँ पे पिता के नीचे टिकोट किया गया है। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या सेक्शन आ गया, जन्म तिथि। अंक में सबसे पहले आप लोग को अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिखना है। देखिए इस कैंडिडेट का डेट ऑफ बर्थ है पाँच नौ दो हज़ार, पाँच ये तारीख हो गया, नौ ये महीना हो गया सितंबर महीना, और ये ईस्वी हो गया दो हज़ार। उसके बाद इधर आप लोग को शब्द में लिखना है पाँच सितंबर दो हज़ार में इनका जन्म हुआ है। उसके बाद यहाँ पे देखिए एक अगस्त दो हज़ार तेईस तक इस अभ्यर्थी का कितना साल, कितना दिन, कितना महीना हुआ है, वो चीज़ आप लोग को यहाँ पे निकाल करके लिख लेना है। तो एक अगस्त दो हज़ार तेईस से जोड़ा जा रहा है। तो इनका डेट ऑफ बर्थ देखिए कितना है, पाँच सितंबर दो हज़ार। ये पूरा आप लोग माइनस करके निकाला गया। देखिए बाईस साल दस महीना छब्बीस दिन। ये चीज़ कैसे निकालना है यहाँ पे आप लोग इस चीज़ को देख लीजिए। सबसे पहले आप लोग को एक अगस्त, एक अगस्त जो दो हज़ार तेईस लिखा गया है इसको आप लोग को लिख लेना ऊपर में, क्योंकि घटाने का प्रोसेस में बड़ा है उसको तो हम लोग ऊपर ही लिखते हैं। उसके बाद यहाँ पे कितना महीना हो गया, पाँचवा महीना हो गया, सॉरी पाँच तारीख हो गया, नौवां महीना हो गया और दो हज़ार ईस्वी हो गया। अब यहाँ पे हम लोग को घटाना है। आप देखिए घटाने के प्रोसेस में इधर से हम लोग को इस प्रकार से घटाना है, या इस तरह से भी आप लोग उल्टा लिख सकते हैं इसे। दो हज़ार तेईस लिखिए, आठवां महीना एक तारीख, इनका कितना है दो हज़ार है, नौवां महीना है, पाँच तारीख है। तो देखिए यहाँ पे एक घटेगा तो नहीं, तो यहाँ से आप लोग को पैसा लेने का पड़ेगा मंथ से। जब एक मंथ यहाँ पे लेंगे तो ये तीस दिन चला जाता है। कितना दिन, तीस दिन। तीस और एक यहाँ पे कितना हो जाएगा, तीस और एक हो जाएगा यहाँ पे इकतीस दिन। तो ये हमारा एक कट गया, इकतीस दिन हो गया। और यहाँ पे मंथ कितना बच गया, एक मंथ दे दिए तो सात मंथ बच गया। अब सात मंथ बच गया है तो यहाँ पे भी देखिए नौ तो घटेगा नहीं सात में, तो इसके लिए यहाँ से एक वर्ष हम लोग पैसा लेंगे। एक वर्ष पैसा लेंगे तो कितना महीना हो जाएगा, बारह महीना। अब बारह और सात कितना हो जाएगा, उन्नीस महीना हो जाएगा यहाँ पे। तो ये चीज़ अब यहाँ पे अब हम लोग का घटेगा। और यहाँ एक साल दे दिए तो यहाँ पे अब हमारा बच गया है दो हज़ार बाईस। तो इकतीस में पाँच गया तो कितना बचा, छब्बीस दिन बचा। उन्नीस में नौ गया तो कितना बचा? दस। और दो हज़ार बाईस में दो हज़ार गया तो कितना बचा? बाईस। तो वही हो गया बाईस साल दस महीना छब्बीस दिन। इस प्रकार से आप लोग को माइनस करके सबसे पहले जो डेट दिया गया है एक अगस्त 2023, इसको ऊपर लिखना है। उसके नीचे फिर आप लोग को अपना डेट ऑफ बर्थ लिखना है। साल के नीचे अपना साल लिखिएगा, महीना के नीचे अपना महीना, अपना दिन के नीचे अपना दिन लिखिएगा। इस प्रकार से आप लोग को सारा कितना दिन हो रहा है, आप लोग का कितना महीना हो रहा है और कितना साल हो रहा है एक अगस्त 2023 तक, वो चीज़ निकल के आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग को भर देना है। उसके बाद देखिए आवेदक का जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा, ये चीज़ सेक्शन थोड़ा आप लोग यहाँ पे आप लोग को जैसे कि देखिए नागपुरी और आप लोग का जिला के अंतर्गत कौन सा भाषा बोला जाता है, इसी में बहुत सारे कैंडिडेट का फॉर्म है जो कि वो रिजेक्ट होता है। और फॉर्म रिजेक्ट होने के कारण किस किस कारण से फॉर्म रिजेक्ट होते हैं वो चीज़ भी आप लोग को जानकारी दिया जाएगा। चूँकि देखिए आप लोग का जिला से पहले गुमला जिला में भर्ती भी आया हुआ है, गिरिडीह जिला में भी आया हुआ है, तो गुमला जिला में रिजेक्शन लिस्ट निकला हुआ है और किस किस कारण से रिजेक्ट हुए हैं फॉर्म उसका भी जानकारी आप लोग को दे दिया जाएगा, ताकि आप लोग को वैसा गलती नहीं करना है। यदि वैसा गलती नहीं कीजिएगा तो आप लोग का फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। और सबसे ज़्यादा फॉर्म जो रिजेक्ट हुए हैं वो इसी जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा में फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं। तो यहाँ पे अभी आप लोग को कुछ भी फील नहीं करना है। जनजातीय और जो क्षेत्रीय भाषा है इस सेक्शन को अभी आप लोग को खाली रखिएगा, इसको नहीं भरना है। ध्यानपूर्वक आप लोग सुनिए। यहाँ पे आवेदक का जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा इसे आप लोग खाली रखिए। थोड़ा सा मुझे भी जानकारी इसके अभी तो देखिए ये नागपुरी यहाँ पे होगा, इसमें तो कोई डॉट नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी मैं आप लोग को बता रहा हूँ इस सेक्शन को आप लोग खाली रखिए। जो आप लोग का समाहरणालय है, डीसी ऑफिस है पलामू का, वहाँ से थोड़ा मुझे जानकारी चाहिए, वहाँ से थोड़ा मुझे जानकारी प्राप्त करने दीजिए कि आखिरकार इस जगह पर इस कॉलम में क्या चीज़ भराएगा। वहाँ के अंतर्गत जनजातीय भाषा, जैसे कि कुछ जगह मुझे पता चला है कि खोरठा भी है, जैसे आप लोग का पलामू यूनिवर्सिटी, उसके यूनिवर्सिटी के तहत पलामू कुड़ुक, खोरठा कुड़ुक ये सब भाषाएँ करवाए जाते हैं। तो थोड़ा इसके लिए आप लोग को समय मैं माँगता हूँ, बहुत दो एक दो दिन के अंदर इसका भी अपडेट दे दिया जाएगा कि यहाँ पे आप लोग को क्या भरना है। सो चूँकि इस सेक्शन को भरना बहुत ही ज़रूरी है, यदि यहाँ पे किसी तरह से कोई गलती कर लेते हैं तो फॉर्म आप लोग का रिजेक्ट हो जाएगा। अन्यथा कोई कैंडिडेट यदि आप लोग हो सके तो आप लोग जा सकते हैं, कोई है सक्षम डीसी कार्यालय जहाँ पे जिस एड्रेस पे फॉर्म जमा करना है, तो उस एड्रेस में आप लोग एक बार जा कर के पता कीजिए कि जनजातीय क्षेत्रीय भाषा में क्या चीज़ देना है, तो वहाँ से पता चल जाएगा, ताकि मैं भी सभी विद्यार्थियों को ये चीज़ बता पाऊँ कि आखिरकार यहाँ पे आप लोग को भरना क्या है। थोड़ा सा इसके लिए वेट वेट कीजिएगा आप लोग। उसके बाद अगला सेक्शन है अभ्यर्थियों का अस्थायी पता। तो यहाँ पे बीट संख्या टू ओब्लिक वन, जैसे कि वहाँ पे हम लोगों ने देखा, यहाँ पे जो दिखा गया है इसी बीट संख्या, इसी सारे चीज़ को यहाँ पे भर देना है जो आप लोग का निवास है, ग्राम आप लोग का अपना भर देना है, पंचायत का नाम भर देना है, पोस्ट का नाम भर देना है, थाना का नाम भर देना है, अंचल का नाम भर देना है, उसके बाद जिला का नाम। मोबाइल नंबर यहाँ पे आप लोग का देना अनिवार्य है। मोबाइल नंबर देने के बाद यहाँ पे आप लोग का ईमेल आईडी दे दीजिए यदि है तो। उसके बाद पत्राचार का पता, पत्राचार का पता यहाँ पे आप लोग को अपना पोस्ट जो भी नाम है वो सारा चीज़ भरना है। और साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग को अंतिम में पिन कोड देना अनिवार्य है। पत्राचार पता जो भी आप लोग का, जैसे कि आप लोग का सिलेक्शन हो गया तो ज्वाइनिंग लेटर हो गया आप लोग का, जैसे कि कुछ भी उधर से भेजा जाएगा समाहरणालय की तरफ से, मान लिया जाए एडमिट कार्ड ये सब, तो वो आप लोग के पोस्ट के माध्यम से ही भेजा जाएगा। और पोस्ट में जो भी काम होता है वो मेन उसका होता है पिन कोड। पिन कोड यदि आप लोग नहीं दीजिएगा तो आप लोग का सही जगह वो जाएगा भी नहीं। इसीलिए पोस्ट के माध्यम से जो भी कुछ आप लोग भेजते हैं तो वहाँ पे पिन कोड देना अनिवार्य होता है। तो यहाँ पे आप लोग पत्राचार, ग्राम, पोस्ट जो भी आप लोग का है, थाना, जिला, ये सारा चीज़ भरने के बाद अंत में यहाँ पे पिन कोड दे दीजिएगा। जो भी आप लोग का पिन कोड होगा बिरासी तिरपन चालीस, जो भी आप लोग का छः डिजिट का होता है पिन कोड, वो आप लोग अपने स्थान का पिन कोड दे दीजिएगा। उसके बाद देखिए शरीर पर दो पहचान चिन्ह का निशान, जो भी आप लोग का कटा छटा तिल ये सब का निशान होंगे वो आप लोग का यहाँ पे निशान दे देना है। उसके बाद अगला सेक्शन जो दूसरा फॉर्म है वहाँ पे देखिए सबसे पहले पूछा गया है अभ्यर्थी का ऊंचाई, तो आप लोग का जो भी जितना ऊंचाई हाइट है वो चीज़ आप लोग यहाँ पे सेंटीमीटर में लिख के दे दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए शैक्षणिक योग्यता, शैक्षणिक योग्यता क्या मांगा गया है, तो यहाँ पे मेन मैट्रिक, इंटर, स्नातक या फिर अन्य कोई भी आप लोग के पास डिग्री है तो वो सारा डिग्री यहाँ पे आप लोग विवरण दे सकते हैं। सबसे पहले मैट्रिक आप किस बोर्ड से किए हैं, आप लोग अपना विद्यालय का नाम दे सकते हैं। बोर्ड का नाम सही रहेगा, जैसे झारखंड एकेडमिक काउंसिल, अधिकांश तो जेक से ही किए होंगे तो वही दे देना है। कुछ सीबीएसई से किए होंगे तो आप लोग यहाँ पे सीबीएसई का लिख दीजिएगा। जिस वर्ष आप लोग पास किए हैं उस वर्ष को लिख दीजिएगा। जितना नंबर आया है टोटल में कितना नंबर आया है और वो नंबर कितना परसेंटेज बन रहा है उसका परसेंटेज आप लोग को इस कॉलम में भर देना है। उसके बाद देखिए अगला है आप लोग का महिला है कि पुरुष है, आप लोग अपना यहाँ पे जेंडर लिख देना है हिंदी से ही। उसके बाद इस किस कैटेगरी से आप लोग संबंधित रखते हैं वो आप लोग यहाँ पे अपना कैटेगरी दे देना है। उसके बाद आरक्षण हेतु अन्य कोई दावा है दिव्यांग, जैसे कि आप लोग को किसी तरह का कोई आरक्षण लेना है तो खेल कूद हो गया, दिव्यांग, ये सब के लिए आरक्षण दिया जा रहा है, लेकिन हाँ उसके लिए आप लोग के पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। जैसे आप लोग खेल कूद, तो खेल कूद का आप लोग के पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, यदि नहीं है तो इस प्रकार क्रॉस आप लोग करके सिर्फ छोड़ दीजिएगा। उसके बाद आवासीय प्रमाण पत्र का यहाँ पे संख्या पूछा जा रहा है, जिसे हम लोग रेफरेंस नंबर के नाम से जानते हैं। आवासीय प्रमाण पत्र आप लोग जाके देखिए इस प्रकार होगा, J H R C oblique दो हज़ार तेईस ओब्लिक इतना इतना। और ये कोशिश कीजिएगा कि थोड़ा आप लोग का नया चलेगा, चूँकि एग्जैक्ट डेट वहाँ तो दिया नहीं कि इस डेट से पहले बना होना चाहिए, इस डेट के बाद होना चाहिए। सो लेकिन कोशिश कीजिएगा 2022, 23, 24 इस इन तीन वर्षों का बना होना चाहिए। यदि ज़्यादा पुराना होगा तो थोड़ा दिक्कत तो वैसे नहीं होगा, बट आप लोग एक बार कोशिश कर लीजिएगा। यदि नया बन जाता है एक दो दिन के अंदर में तो क्या है कि आप लोग को क्या इतनी जल्दी कि आप पुराना ही दे के कर दें, क्योंकि अभी फॉर्म भरने में आप लोग के पास समय है। अभी सावधानी पूर्वक आप लोग का फॉर्म भरना है, ज़रा सा भी हड़बड़ हड़बड़ में गड़बड़ी नहीं करना है, वरना फॉर्म आप लोग का एक छोटा सा मिस्टेक के कारण से गलत हो जाता है, रिजेक्ट हो जाता है। तो फॉर्म आया नहीं आया इसका मतलब तो कुछ रह ही नहीं जाता आपके लिए। तो ये फॉर्म अपॉर्चुनिटी आया है तो थोड़ा सा ध्यान दे करके धैर्य रखना ज़रूरी है। भले एक सप्ताह लेट से ही आप लोग फॉर्म भरिए, क्योंकि 20 तारीख तक समय है आप लोगों के पास। तो जल्दबाजी में नहीं करना है कि कोई भी डॉक्यूमेंट्स हम लोग पुराना सुराना दे के भर दें। यदि नया बन जाता है यदि दो चार दिन के अंदर में तो कोशिश कीजिए बनवा लीजिए और दे दीजिए नया वाला ही। और उसके बाद यहाँ पे इशू डेट, निर्गत तिथि, वो चीज़ भी आप लोग को लिखा रहता है वहाँ पे, वो चीज़ आप लोग दे दीजिएगा। उसके बाद जाति प्रमाण पत्र यहाँ पे आप लोग को जो भी कास्ट से संबंधित रखते हैं, जैसे ये अत्यंत पिछड़ा वर्ग बी सी वन से संबंधित रखता है तो वो यहाँ पे देखिए जे एस सी बी सी को एस सी एस टी से रखता है, तो वो आप लोग अपना यहाँ पे रेफरेंस नंबर दीजिएगा। अब मान लीजिए जो कैंडिडेट यहाँ पे आरक्षित यानी कि जो जनरल कैटेगरी से भर रहा है, तो जनरल कैटेगरी से यहाँ पे जाति आप लोग का देना का आवश्यकता नहीं है। जैसे कि एस सी, एस सी का शायद यहाँ पे सीट ही नहीं है इस वैकेंसी में। अब एस सी का सीट नहीं है तो आप लोग को जनरल से भरना पड़ेगा। तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, जैसे जो एस सी कैटेगरी का है इसका फॉर्म तो नहीं दिया गया है रिजर्व, तो वो यहाँ पे भरेगा आरक्षित, अनारक्षित, जो यहाँ पे पहला सेक्शन है अनारक्षित भरेगा। और ये चीज़ भरने के बाद सिर्फ आप लोग को यहाँ पे आवासीय प्रमाण पत्र देना है और यहाँ पे ऐसे क्रॉस साइन आप लोग को क्रॉस कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोग तो अपना जो भी कास्ट है उसका तो आप लोग रिजर्व ले ही ले रहे हैं, और जब उसका आप लोग बेनिफिट ही नहीं ले रहे हैं तो उसका आप लोग यहाँ पे जानकारी क्यों दीजिएगा जब आप जनरल से फॉर्म भर रहे हैं तो। उसके बाद देखिए यहाँ पे परीक्षा शुल्क, ये आप लोग को बैंक ड्राफ्ट संख्या देना है और ये बैंक ड्राफ्ट और यहाँ पे उसका दिनांक देना है। ये चीज़ कैसे बनेगा, तो ये चीज़ आप लोग को बैंक में जा कर के बनवाना पड़ेगा। आप लोग का बैंक होगा, पासबुक होगा, एटीएम होगा, एटीएम लेके चले जाइए जो भी बैंक का होगा वहाँ पे बोलिए बैंक ड्राफ्ट बनवाना है। देखिए एससी एसटी का है सौ रुपया, बाकी जो कैटेगरी के हैं उनका है दो सौ रुपया। चलिए इस चीज़ को भी हम लोग देखिए परीक्षा शुल्क यहाँ पे किनका किनका लग रहा है। सो जो यहाँ पे जनरल कैटेगरी है, पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग, इनका दो सौ रुपये लग रहा है। और जो अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, इनका आप लोगों को सौ रुपया लग रहा है।
ये देखिए, ये इतने आप लोग को लग रहे हैं। यहाँ पे अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति, जब यहाँ पे दोनों का लग रहा है तो देखिए अनुसूचित जाति का सीट तो है नहीं, तो ये भरेगा कैसे, ये भरेगा यहाँ पे जनरल कैटेगरी से, तो उस कंडीशन में फिर आप लोग का 200 का डिमांड ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा। और ये आप लोग बैंक में बनता है, बैंक में आप लोग चले जाइएगा, बैंक पासबुक एटीएम लेके वहाँ से बन जाएगा। देखिए इसी प्रकार का होता है बैंक डिमांड ड्राफ्ट, इस प्रकार का आप लोग को मिलेगा। यहाँ पे डेट दिया रहेगा, ये डेट, तो इस डेट को वहाँ पे फॉर्म में भर देना है। और यहाँ पे 6 डिजिट का नंबर रहेगा, इसी 6 डिजिट का नंबर को आप लोग को वहाँ पे भर देना है। देखिए ये जैसा कि 500 रुपया का बैंक ड्राफ्ट ये बना हुआ है, तो यहाँ पे 6 डिजिट का नंबर होगा, इस नंबर को और यहाँ पे जो डेट, जिस डेट को आप लोग बैंक ड्राफ्ट बनवाइएगा उस डेट को वहाँ पे भर देना है। देखिए ये फॉर्म आप लोग को व्हाट्सएप ग्रुप में दे दिया जाएगा, वहाँ से लोड कर लीजिएगा। ये सारा फॉर्म जो जो चीज़ वहाँ पे बताया गया उन सारे चीज़ों को आप लोग को भर करके, और हाँ जो भाषा वाला सेक्शन है उसे थोड़ा सा आप लोग उसे अभी आप लोग खाली रखिएगा, इसको आप लोग भरिएगा नहीं। एक तुरंत आप लोग को 1-2 दिन के अंदर में यहाँ पे अपडेट दे दिया जाएगा कि यहाँ पे आप लोग को क्या चीज़ भरना है। तो, तो अभी आप लोग को क्या काम करना है, सबसे पहले तो अभी आप लोग का चूँकि डिमांड ड्राफ्ट ये तो कोई बनवा के रखा नहीं होगा, डिमांड ड्राफ्ट पहले आप लोग बनवा लीजिए। डिमांड ड्राफ्ट के साथ साथ आप लोग का कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी मांगा जा रहा है, और कैरेक्टर सर्टिफिकेट चरित्र प्रमाण पत्र ये आप लोग का ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से बनता है। ऑनलाइन आप लोग कैफ़े में जाके बोलिए कि हमको कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवाना है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट वहाँ जब अप्लाई हो जाएगा 1-2 दिन में, तुरंत आप लोग का 2 से 3 दिन में वहाँ थाना से फ़ोन आएगा कि आपने कैरेक्टर बनवाने के लिए दिया है, तो आप लोग को यहाँ पे उपस्थिति दर्ज करना होगा। थाना से फ़ोन आने के बाद आप लोग को थाना में उपस्थिति देना है। उसके बाद उपस्थिति वहाँ पे देने के बाद तुरंत आप लोग का वो ऑनलाइन वाला बन जाएगा। ऑफलाइन में थोड़ा सा समय लगता है, बट जैसे आप लोग सक्षम हो दोनों तरीके से आप लोग जिसमें आप लोग कर सकते हैं उस तरीके से आप लोग बनवा लीजिए, लेकिन कम समय वो ऑनलाइन वाला में ही कम लगता है। तो सबसे पहले अभी आप लोग एक तो कैरेक्टर बनवाने का प्रयास कीजिए और एक बैंक ड्राफ्ट बनवाने का प्रयास कीजिए। ये दोनों जब आप लोग बन जाएंगे उसके बाद फॉर्म भरिएगा। चूँकि फॉर्म भी आप लोग को अभी भरना नहीं है, चूँकि इसके लिए आप लोग को क्या-क्या डॉक्यूमेंट साथ में देना है वो चीज़ तो आप लोग के लिए जानना ज़रूरी है। चलिए उस चीज़ को भी हम लोग देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले आप लोग फॉर्म भर लीजिएगा। वही बार-बार इसीलिए बोल रहे हैं भाषा के संबंध में, चूँकि भाषा गलत हो जाएगा तो आप लोग का फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। अब देखिए साथ में आप लोग को एक तो आवेदन जो 2 फॉर्म का है तो दो वो आप लोग को ले लेना है फॉर्म, दो वो रहेगा आप लोग का। उसके बाद आप लोग को क्या लेना है देखिए, उसके बाद स्व अभिप्रमाणित पत्र, इसका मतलब है कि सभी जितने भी इसके साथ में आप लोग जैसे आरक्षण का दावा है तो जैसे आप लोग आवासीय प्रमाण पत्र दीजिएगा, एक हो गया आप लोग का आवासीय प्रमाण पत्र, दूसरा हो गया जाति प्रमाण पत्र, दूसरा जाति, उसके बाद तीसरा देखिए यहाँ पे चरित्र प्रमाण पत्र लिखा हुआ है, चरित्र प्रमाण पत्र तीसरा हो गया। उसके बाद जन्म तिथि से संबंधित शैक्षणिक प्रमाण पत्र, शिक्षा से संबंधित हो और जिसमें कि आप लोग का डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ हो, तो वो आप लोग का टेंथ का मार्कशीट देखिएगा तो मार्कशीट या फिर एडमिट कार्ड दोनों में से आप लोग कोई भी देख सकते हैं जिसमें कि आप लोग का डेट ऑफ बर्थ दिया होगा। मार्कशीट में भी शायद आप लोग का जिसमें नंबर दिया रहता है, मार्कशीट जिसमें कि जो भी सब्जेक्ट है उसके नंबर दिए रहते हैं, तो उसमें भी आप लोग का वो दिया रहता है डेट ऑफ बर्थ, तो वो एक आप लोग का टेंथ का मार्कशीट दे देना है। ये चार चीज़ हो गए। उसके बाद आप लोग को क्या बोला गया है, ये आवेदन पत्र जो कि दो पेज का रहेगा। तो ये पांच चीज़ ये तो अनिवार्य है आप लोग के लिए। उसके बाद क्या देना है, देखिए दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो। छठा में आप लोग को क्या देना है, दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो देने हैं। सातवां डॉक्यूमेंट्स आप लोग लिख लीजिए कि आधार कार्ड, आधार कार्ड का जेरोक्स। हाँ, और यहाँ पे कुछ ऐसे भी कैंडिडेट होते हैं जिनका मार्कशीट में कुछ नाम अलग स्पेलिंग रहता है, आधार कार्ड में नाम स्पेलिंग कुछ अलग रहता है। तो यहाँ आधार कार्ड का विशेष मान्यता नहीं दिया गया है। यदि अलग अलग है तो उस कंडीशन में आप लोग को आधार कार्ड वहाँ पे नहीं दीजिएगा, सिर्फ मार्कशीट दीजिएगा। और मार्कशीट में जो स्पेलिंग है, जो डेट ऑफ बर्थ है, जो आप लोग का एड्रेस है, उसी के अकॉर्डिंग आप लोग को फॉर्म में भी भरना है। तो मैं यहाँ पे पुनः आप लोग को एक बार रिकॉल कर देना चाहता हूँ कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आप लोग को देनी है। सो सबसे पहले एक आप लोग को आवासीय प्रमाण पत्र, इसका जेरोक्स करवा लेना है। जाति प्रमाण पत्र, इसका भी आप लोग एक जेरोक्स करवा लीजिएगा। और चरित्र प्रमाण पत्र ये है, इसका भी आप लोग जैसा आप लोग देखिएगा ऑनलाइन बनाइएगा तो उसका भी आप लोग जेरोक्स एक निकलवा लीजिएगा। उसके बाद ये जो टेंथ मार्कशीट है, इसका भी एक जेरोक्स आप लोग करवा लीजिएगा। आधार कार्ड है, इसका भी आप लोग एक जेरोक्स करवा लीजिएगा। ये चारों चीज़ों का, सॉरी ये पांच चीज़ों का आप लोगों का पांच जेरोक्स करवा लेने हैं। और पांचों जेरोक्स का नीचे जो यहाँ पे थोड़ा सा भी स्थान मिलता होगा वहाँ पे आप लोग को अपना साइन कर देना है। जो भी आप लोग अपना नाम है वो आप लोग साइन कर दीजिएगा इन पांचों जेरोक्स कॉपी में। उसके बाद दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, जिस तरह का, का फ़ोटो आप लोग फॉर्म में साटिएगा वैसे ही दो गो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो ले लीजिएगा और फ़ोटो के पीछे तरफ आप नाम लिख दीजिएगा अपना, वही साइन कर दीजिएगा। आप लोग फ़ोटो के पीछे साइन कर दीजिएगा, अपना नाम लिख दीजिएगा स्पष्ट लेटर अक्षर में। उसके बाद एक बैंक ड्राफ्ट जो आप लोग का है, इस बैंक ड्राफ्ट को भी आप लोग वहाँ पे साथ में दे देना है। जो बैंक ड्राफ्ट आप लोग को स्क्रीन पे यहाँ पे दिखाया गया, इस बैंक ड्राफ्ट को भी आप लोग को वहाँ पे दे देना है। यदि इसका नहीं देते हैं तो कोशिश कीजिएगा कि इसका जेरोक्स आप लोग लगा दीजिए, जैसा आप लोग सक्षम हो। लेकिन हाँ, ये जो नंबर है, ये नंबर है और ये डेट, ये आप लोग को सही देना है। और जब आप बैंक में जाइएगा तो बैंक में जब जाइएगा इसको डिमांड ड्राफ्ट बनवाने के लिए, तो वहाँ मैनेजर पूछेगा कि आप लोग को किसके नाम से बैंक ड्राफ्ट बनवाना है। तो किसके नाम से बैंक ड्राफ्ट बनवाना है, उपायुक्त पलामू के नाम से। किनके नाम से? उपायुक्त पलामू के नाम से आप लोगों को डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है।
डिप्टी कमिश्नर पलामू, वहाँ पे पूछेंगे वो मैनेजर साहब कि किसके नाम से आप लोग को बनवाना है, तो डिप्टी कमिश्नर पलामू कर दीजिएगा, इसी के नाम से आप लोग को, हाँ ये नंबर सही देना है, चूँकि इसी से आप लोग को वहाँ पे लिंक किया जाएगा कि आपने जो फॉर्म है परीक्षा शुल्क उसको दिया है कि नहीं दिया है। तो ये देखिए इतने सारे डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को साथ में देना है। इसके ऊपर का जो पाँच है, इन सभी पाँच का जो भी ऊपर में पाँच है, इन पाँचों का जेरोक्स कॉपी दीजिएगा और उसमें साइन कर दीजिएगा। और यहाँ पे दो पासपोर्ट साइज, एक भी चीज़ आप लोग मिस्टेक कीजिएगा तो आप लोग का फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो एक ही वीडियो को आप लोग जितने धैर्य के साथ देखिए, बार बार देखने से अच्छा है कि एक बार वीडियो को आप लोग देख लीजिए। उसके बाद आप लोग को क्या करना है, वाइट लिफाफा लेना है। ये लिफाफा आप लोग का पोस्ट के थ्रू ही भेजना है। और ये जो फॉर्म है ये हाथों हाथ जमा नहीं होगा, इसे आप लोग पोस्ट के थ्रू ही आप लोग को भेजना है। जब आप लोग वाइट लिफाफा लेकर के आइएगा तो देखिए इस प्रकार से लिफाफा मिलेगा। तो यहाँ पे आप लोग को इस पता को यहाँ पे वो चीज़ भरना है जहाँ पे आप लोग को जमा करना है। देखिए उपायुक्त पलामू का कार्यालय, जिला चौकीदार, चौकीदारी शाखा, पलामू समाहरणालय भवन, block A, pin pin code यहाँ पे नंबर देना ये अनिवार्य है। ये चीज़ हो गया। इधर आप लोग दाहिने तरफ ये लिख दीजिएगा और इधर बाएं तरफ आप लोग अपना जगह का नाम लिख दीजिएगा। सबसे पहले आप लोग यहाँ पे अपना नाम लिखिएगा, उसके बाद विज्ञापन संख्या ये भी फॉर्म में दिया हुआ है, वो चीज़ भी मैं यहाँ पे दिखाऊंगा। उसके बाद आवेदित पद, किसके लिए आवेदित कर रहे हैं, चौकीदार पद के लिए। फिर यहाँ पे बीट संख्या आप लोग को लिख देना है, ग्राम लिख देना है, पंचायत लिख देना है। फिर इसके नीचे आप लोग का ये अंचल यहाँ पे लिखाएगा, वो स्पेस नहीं बना इस कारण से यहाँ पे लिखा गया है, इधर आप लोग को लिख दिया गया। तो यही चीज़ आप लोग को थोड़ा सा ऊपर में लिखना है ताकि नीचे हम लोग का स्पेस बने। अंचल के बाद यहाँ पे थाना लिख देना है, थाना लिखने के बाद यहाँ पे जिला लिख देना है। इस प्रकार यहाँ पे अंचल हो गया, यहाँ पे थाना हो गया और अंत में आप लोग को पिन कोड भी लिख देना है। चूँकि पिन कोड से ही सारा कुछ होता है, पोस्ट के माध्यम से जो भी कुछ होता है उसका मेन जो होता है वो पिन कोड होता है। पिन कोड यदि आप यहाँ पे भी नहीं दीजिएगा, यहाँ पे भी नहीं दीजिएगा, तो आप लोग का फॉर्म कहाँ जाएगा कि नहीं जाएगा पता ही नहीं चलेगा। तो इसीलिए पिन कोड ये देना अनिवार्य है आप लोगों के लिए। देखिए जो विज्ञापन संख्या है वो चीज़ यहाँ पे आप लोग को नोटिफिकेशन में ही मिल जाएगा। विज्ञापन संख्या जीरो एक दो हज़ार चौबीस, तो वही चीज़ वहाँ पे आप लोग को लिख देना है जीरो एक दो हज़ार चौबीस। और किस पता पर भेजना है फॉर्म उसका भी यहाँ पे जानकारी दिया गया है, वही चीज़ वहाँ पे लिखा गया। देखिए आवेदन भेजने का पता इसी प्रकार से आप लोग को पूरा लिख देना है। पता उपायुक्त पलामू का कार्यालय, जिला चौकीदारी शाखा, पलामू समाहरणालय भवन, ब्लॉक ए, पिन कोड, ये चीज़ आप लोग को दे देना है। तो ये जहाँ पे आप लोग को जमा करना है उसका दिया गया है। उसके बाद यहीं पे आप देख सकते हैं कि आपको क्या लिखना है इधर, तो आवेदन को बंद लिफाफे पर स्पष्ट रूप से विज्ञापन संख्या, जैसे विज्ञापन संख्या वही चीज़ जीरो एक दो हज़ार चौबीस लिख दीजिएगा। और पद का विवरण, तो पद आवेदित पद किसके लिए आप लोग कर रहे हैं, चौकीदार के लिए, जो चीज़ वहाँ पे अभी आप लोग को दिखाया गया। उसके बाद आप लोग नाम, बीट संख्या, थाना, अंचल, पिन कोड, ये सारी जानकारी आप लोग को वहाँ पे दे देनी है।
तो इस प्रकार हुआ आप लोग का कंप्लीट फॉर्म भरने का प्रोसेस। कहाँ से कौन चीज़ चीज़ कैसे बनवाना है उसका भी जानकारी आप लोग को दे दिया गया। इसके बावजूद भी यदि आप लोग के कुछ प्रश्न रह जाते हैं तो उस चीज़ को आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए, वहाँ पे आप लोग को रिप्लाई दिया जाएगा। और हाँ, रह गई बात जिन कैंडिडेट का बीट संख्या, गांव, ये सब का नाम नहीं दिया गया तो वो क्या करेंगे, तो आप लोग अपने पूर्वजों से अगल बगल से पता कीजिए कि आपका गांव क्या किसी गांव से अलग होकर के बना है। तो जिस गांव से अलग होकर के बना है उसी गांव का बीट संख्या और उसी का जो भी गांव का नाम है वो चीज़ आप लोग को देना है। पहले आप लोग पता कर लीजिए, यदि आप लोग का अपना वो नहीं दिया गया है तो आप लोग को अगल बगल का जो बीट संख्या है, बीट नाम क्षेत्र है, वो चीज़ अगल बगल का गांव का बीट संख्या और बीच क्षेत्र का नाम, ये सारी चीज़ आप लोग को वहाँ पे देना है। देखिए सावधानी यहाँ पे आप लोग को बरतना है। गुमला चौकीदार रिजेक्शन लिस्ट 2023, देखिए यहाँ पे तीन हज़ार दो सौ एक कैंडिडेट का यहाँ पे फॉर्म रिजेक्ट हो गया है। और रिजेक्ट का कारण यदि आप लोग को पहले पता चल जाता है तो आप लोग उस गलती को आप लोग नहीं कीजिएगा, जिस कारण से गलती नहीं कीजिएगा तो आप लोग का फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। सबसे पहले देखिए सबसे ज़्यादा जो रिजेक्ट हुआ है फॉर्म वो लैंग्वेज पेपर चूज करने में। देखिए यहाँ पे tribal language invalid, tribal language invalid सारा चीज़ लिखा गया है। और यहाँ पे लैंग्वेज देखिए इनके द्वारा हिंदी रखा गया है। और यहाँ पे मैं आप लोग को बता देना चाहता हूँ, हिंदी किसी भी जिला का जो क्षेत्रीय और ना ही वो स्थानीय भाषा है। किसी भी जिला का क्षेत्रीय और स्थानीय भाषा हिंदी नहीं है। तो ये जानकारी के अभाव में ही ये इसी तरह फॉर्म भर दिए बिना वीडियो देखे हुए। बट आप वीडियो देख रहे हैं, आप लोग को ये चीज़ गलती नहीं करना है, गलती नहीं करना है, इसीलिए आप लोग को सारा चीज़ बारीकी से बताया जा रहा है। देखिए यहाँ पे इसी प्रकार तो भाषा को इसीलिए आप लोग को बोला गया कि थोड़ा सा मुझे कंफर्म पता करने दीजिए इसके विषय में कि पलामू जिला के अंतर्गत कौन सा भाषा भराया जाएगा। उसके बाद वहाँ पे भाषा सेक्शन भरिएगा। जल्दबाजी में आप कोई भी भाषा हिंदी, इंग्लिश, उर्दू भर के नहीं चले जाइएगा, वो भर दीजिएगा तो आप उसके लिए सेल्फ, उसके लिए आप लोग को फिर सेल्फ जिम्मेदारी लेनी होगी। यहाँ पे देखिए ट्राइबल लैंग्वेज ट्राइबल दो सौ संतानवे पेज में यहाँ पे रिजेक्शन लिस्ट दिया हुआ है। देखिए अभी पंचानवे पेज हम लोग चले गए हैं, उसके बावजूद भी ट्राइबल लैंग्वेज का सारे कैंडिडेट हिंदी भर दिए हैं। सारे कैंडिडेट यहाँ पे देखिए सारे हिंदी भर दिए, कुछ ने तो यहाँ पे भरा ही नहीं है। तो वहाँ पे भरना ज़रूरी है, क्योंकि एग्ज़ाम आप लोगों का वहाँ पे स्थानीय क्षेत्रीय भाषा का परीक्षा लिया जा रहा है। अब मान लिया जाए क्षेत्रीय भाषा हिंदी आपके ज़िला में आता ही नहीं है, उसका क्वेश्चन ही नहीं बन करके आएगा, तो फिर आप लोग वहाँ पे एग्ज़ाम दीजिएगा किसका? वहाँ पे जो अंतर्गत क्षेत्रीय भाषा है, चूँकि इसका पोस्टिंग भी होगा तो वो आपके अपने क्षेत्र में होगा, तो आपके अपने क्षेत्र में होगा तो वहाँ पे जो क्षेत्रीय भाषा है, स्थानीय भाषा है, उस भाषा को तो आपको जानना अनिवार्य होगा ना, तभी तो आप वहाँ के लोगों के साथ आप लोग बातचीत कर सकते हैं।
तो इसीलिए क्षेत्रीय भाषा का काफ़ी महत्व दिया गया यहाँ पे। देखिए एक सौ डेढ़ सौ यहाँ पे पेज अभी हम लोग का होने चला, उसके बावजूद भी देखिए ज़्यादा फॉर्म जो रिजेक्ट हुआ है यहाँ पे क्षेत्रीय भाषा के कारण ही हुआ है। कुछ कैंडिडेट देखिए हिंदी भर दिए, कुछ ने तो यहाँ पे एन ए मतलब उसको खाली रख दिया है, तो खाली नहीं छोड़ना आप लोग को, भर देना है उसमें। और क्या भरना है उसका जानकारी भी आप लोग को बहुत ही जल्द दिया जाएगा, उसके लिए थोड़ा सा आप लोग धैर्य रखिए। पहले जो मैंने आप लोग को बताया जैसे कि डिमांड ड्राफ्ट है, कैरेक्टर है, उसको बनवाने का प्रयास कीजिए। अब देखिए यहाँ पे लैंग्वेज पेपर के बाद फिर यहाँ पे फॉर्म रिजेक्ट हो गया चालू। यहाँ पे रेसिडेंशियल और कास्ट सर्टिफिकेट के देखिए रेसिडेंशियल और कास्ट, जो रेसिडेंशियल का है और कास्ट है, इसका ना ही रेफरेंस नंबर दिया गया है और ना ही कोई इशू डेट दिया गया है। तो ये चीज़ भी आप लोग को यहाँ पे भरना ज़रूरी है। रेसिडेंशियल कास्ट ये सभी का जानकारी भी आप लोग को देना बहुत ही ज़रूरी है। देखिए यहाँ पे जो जो चीज़ मांगा गया है वो सारा चीज़ देना आप लोग को ज़रूरी है। अप्लीकेंट आप लोग का अपना नाम, फादर, ये तो फॉर्म में आप लोग देखे ही होंगे, जेंडर क्या है आप लोग का, किस तारीख को आप लोग का जन्म हुआ है वो चीज़, और आप लोग का कितना जन्म वो साल हो रहा है एक अगस्त 2023 से। देखिए यहाँ पे ईयर लिखा हुआ। उसके बाद यहाँ पे देखिए विलेज का नाम लिखना है, पंचायत का नाम लिखना है, थाना का नाम लिखना है और ब्लॉक का नाम लिखना है। रेसिडेंशियल, और ये आप लोग का रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट में जो है, जो आधार कार्ड में है, वो चीज़ सारा जानकारी यहाँ पे आप लोग को देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए पोस्टल एड्रेस, जो भी कुछ कागजात आएंगे आप लोग के कार्यालय की तरफ से, तो उसके लिए वही चीज़ जो आप लोग को वहाँ पे बताया गया था कि फॉर्म के नीचे यहाँ पे आप लोग को जो पत्राचार पता लिखा हुआ है फॉर्म में, तो उसी पत्राचार पता के तहत आप लोग को अपना गांव, पोस्ट, आप लोग का जो थाना है वो चीज़ लिखना है, आप लोग का जिला लिख देना और साथ में पिन कोड देना अनिवार्य है। मैं बार-बार आप लोगों से कह रहा हूँ कि पिन कोड आप लोग का देना अनिवार्य है। पिन कोड के बाद देखिए यहाँ पे क्या दिया गया है, पोस्टल एड्रेस के बाद मोबाइल नंबर देना अनिवार्य है। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो आप लोग टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन जितना तक है वो सारा चीज़ देना है। उसके बाद यहाँ पे भाषा का सेक्शन भी आप लोग को देना बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये चीज़ आप लोग को वहाँ पे भी देखिए। उसके बाद रेसिडेंशियल यहाँ पे देना ज़रूरी है। रेसिडेंशियल का जो आप लोग का इशू नंबर है और जो आप लोग का रेफरेंस नंबर है, डेट ऑफ इशू है, वो चीज़ भी देना ज़रूरी है। देखिए इस कैंडिडेट के द्वारा यहाँ पे जो लैंग्वेज पेपर है ये तो सही भरा गया, but residential certificate, character caste certificate ये दोनों यहाँ पे दिया ही नहीं गया, इस कारण से इसका फॉर्म है जो कि वो रिजेक्ट कर दिया गया। उसके बाद आगे हम लोग देखते हैं किस कारण से और फॉर्म रिजेक्ट हुए। सो यहाँ पे अभी तक भी उसी कारण है। देखिए कैरेक्टर चरित्र प्रमाण पत्र है, उसके लिए भी यहाँ पे आप लोग का फॉर्म है जो कि वो रिजेक्ट किया जा रहा है। तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट आप लोग को बनवा लेना है जितना जल्द हो सके, ऑनलाइन या ऑफलाइन जो भी आप लोग सुविधा हो उससे आप लोग को बनवा लेने हैं। कैरेक्टर सर्टिफिकेट के बाद और हम लोग नीचे देखते हैं और किस कारण से फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं। देखिए बहुत सारे कैंडिडेट का कैरेक्टर के कारण भी फॉर्म है जो कि वो रिजेक्ट हुआ है। तो कैरेक्टर भी आप लोग को देना बहुत ही अनिवार्य है। देखिए इतने सारे कैंडिडेट समाप्त ही नहीं हो रहा है, इतने सारे कैंडिडेट का सिर्फ कैरेक्टर की वजह से फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं। सो इनके द्वारा देखिए रेसिडेंशियल, कास्ट, जो भाषा वहाँ का स्थानीय भाषा है वो चीज़ सही सही भरने के बावजूद भी कैरेक्टर नहीं देने के कारण इनका फॉर्म रिजेक्ट किया गया। देखिए और ओवर एज, ज़्यादा एज वाले, इसका कोई तो माए बाप नहीं है समझिए कि ओवर एज और बिलो एज का। अब जिसका उम्र ज़्यादा हो गया जाहिर सी बात है उनको तो फॉर्म रिजेक्ट होगा ही होगा। और बिलो एज जिनका उम्र 18 साल से कम है तो उनका भी जाहिर सी बात है कि उनका भी फॉर्म रिजेक्ट किया ही जाएगा। उसके बाद देखिए एडुकेशन क्वालिफिकेशन में, एडुकेशन क्वालिफिकेशन में भी इनका फॉर्म है जो कि वो रिजेक्ट किया गया। देखिए अब ये तो देख बोल दिया है कि हम जेक से पास है, बट पासिंग कौन सा साल में पास हुआ है और कितना नंबर आया है, कितना प्रतिशत आया है, उसका ये जानकारी ही नहीं दिया है। अब जब उसका जानकारी ही नहीं दिया है ये, तो जाहिर सी बात है कि इसका फॉर्म रिजेक्ट होना वो तो लाजमी सी बात है। अब देखिए पासिंग ईयर्स यहाँ पे आप देख सकती हैं, ये देखिए कितना नंबर आया है, मार्क्स ऑब्टेन्ड जो आप लोग का जेक से पास है यदि, तो 500 में कितना नंबर आप लोग का आया है, कितना नंबर आप लोग का आया है और कितना प्रतिशत है, वो चीज़ यहाँ पे आप लोग का सही जानकारी देना ज़रूरी है। यहाँ पे तीनों सेक्शन भरने ज़रूरी है। देखिए जेक लिख दिया है कौन सा बोर्ड से पास है, बट कौन सा साल में पास हुआ है साले ही छोड़ दिया है, सिर्फ कितना नंबर आया है वो चीज़ लिख दिया है, कितना प्रतिशत है वो चीज़। आप कौन से साल में पास हैं कि नहीं है वो चीज़ तो भी आप लोग को देना पड़ेगा। और इसीलिए मैं आप लोग को कह रहा हूँ कि यहाँ पे यदि आप लोग छोड़ भी दीजिएगा इस चीज़ को, यदि आप वहाँ पे टेंथ का जो मार्कशीट मैंने बोला आप लोग का, जहाँ पे डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ के लिए मार्कशीट ही देने का प्रयास कीजिएगा, ताकि वहाँ के जो कर्मचारी हैं यदि आप फॉर्म में भरना भूल भी जाइएगा तो कर्मचारी उस टेंथ के मार्कशीट को देख करके आप लोगों का वहाँ पे इस फॉर्म जब रिजेक्शन लिस्ट आएगा तो उस समय यहाँ पे फिलअप कर देगा कि आप लोग इस साल पास हुए हैं, मार्कशीट रहेगा उसके पास तभी तो वो देख के लिख देगा। तो यही चीज़ देखिए एडुकेशन क्वालिफिकेशन के कारण भी फॉर्म रिजेक्ट किए गए हैं। अब जैसे दूसरा ज़िला का कैंडिडेट है, अब मान लिया जाए कि आप लोग के अपना ज़िला का कैंडिडेट ही फॉर्म उसको भर सकता है, जैसे बीट संख्या ये सब मांग दिया गया था, अब दूसरा ज़िला का दूसरा ज़िला का बीट संख्या कैसे देगा?
दे तो सकता नहीं है। तो उसी प्रकार देखिए अदर ज़िले के कैंडिडेट ने फॉर्म अप्लाई किया, इस कारण से इनका फॉर्म रिजेक्ट हो गया है। आप डेट ऑफ बर्थ देखिए, डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पे आप लोग को सही से डालना ज़रूरी है। जो आप लोग का डेट ऑफ बर्थ कितना, डेट ऑफ बर्थ जन्म तिथि लिखना है और उसके बाद एक अगस्त 2023 कितना साल, कितना महीना, कितना ईयर हो रहा है, वो चीज़ भी आप लोग को निकाल करके सही चीज़ भरना पड़ेगा। आप देखिए यहाँ पे जैसे ये तो date of birth, date of birth ही नहीं लिखे हैं अपना। अब ये देखिए ये कैंडिडेट डेट ऑफ बर्थ तो लिखा है, अब यहाँ पे देखिए कैसे लिख दिया है, ईयर इतना साल होगा, मंथ इतना। चलिए दिन का तो बनता है कि पंद्रह दिन हो रहा है, मंथ का हो रहा है इतना दिन। अब देखिए ईयर कितना लिख दिया है, एक सौ अठारह साल। अब कोई भी व्यक्ति एक सौ अठारह साल का यहाँ पे कैसे होगा जी उसका, जब लिखा है वहाँ पे चालीस साल अधिकतम उम्र है, आप भी सोच सकते हैं कैसे कैसे कैंडिडेट फॉर्म भरते हैं। देखिए इसका दो हज़ार दो में जन्म हुआ है, दो हज़ार दो में जन्म हुआ है, एक अगस्त दो हज़ार तेईस से कैसे घटाना है वो चीज़ आप लोग को वहाँ से बा-, बारीकी से बताया गया ना। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि एक बार आप लोग वीडियो को देखिए धैर्य रख करके, चाहे जितना भी लंबा वीडियो हो, बार बार देखने से अच्छा है कि एक बार देख लीजिए। और मिस्टेक होने से बचना है तो कहीं ना कहीं आप लोग को धैर्य रख कर के देखना ही पड़ेगा। उसी प्रकार देखिए ये युवक का भी एक सौ अठारह साल, आप देखिए यहाँ पर ऐसा व्यक्ति है कि एक सौ तेईस साल लिख दिया है। अब एक सौ तेईस साल का बुजुर्ग आदमी, एक सौ तेईस साल का आदमी इस फॉर्म को भरेगा तो कहाँ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे बिलो एज सत्रह साल तो लिया नहीं है, चूँकि यहाँ पे मिनिमम आप लोग का मांगा गया है अठारह साल। अब यहाँ पे सत्रह साल का कैंडिडेट फॉर्म भर दिया है तो जाहिर सी बात है उसका फॉर्म तो रिजेक्ट होना तय है। तो ये मेन रीज़न से फॉर्म आप लोग के रिजेक्ट हो रहे हैं। मैं यहाँ पे आप लोग को एक बार ओवरव्यू रिकॉल करा दे रहा हूँ। सबसे पहले भाषा का सेक्शन सही सही भरना है, क्योंकि भाषा से भी बहुत सारे फिफ्टी प्रतिशत बांट कर लेते हैं। इसमें तीन हज़ार जो भी फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं, तीन हज़ार में से पंद्रह सौ सोलह सौ कैंडिडेट का फॉर्म रिजेक्ट हुआ है भाषा गलत भरने से। तो भाषा के लिए आप लोग एक दो दिन का वेट कीजिए, तब तक आप लोग दूसरा डिमांड ड्राफ्ट कैरेक्टर बनवाने में ध्यान दीजिए, तब तक मैं पता करके आप लोग को भाषा भी बता दूंगा। दूसरा चीज़ कि caste residential reference number date of issue सही सही आप लोग भरिएगा। तीसरा है कैरेक्टर देना ज़रूरी है। चौथा आप लोग को एडुकेशन, जो शिक्षा है, शिक्षा से कौन सा बोर्ड से पास हुए हैं, कौन सा साल पास किए हैं, कितना नंबर आया है, प्रतिशत में कितना नंबर आया है, ये चीज़ भी सही भरना ज़रूरी है। और रही बात कि डेट ऑफ बर्थ, जितना दिन आप लोग का जन्म हुआ है, एक अगस्त 2023 से लेना है आप लोग को। फॉर्म में एक बार देखिए, यहाँ पे साफ साफ तौर पर लिखा गया है एक अगस्त 2023 तक आप लोग का कितना साल, कितना महीना, कितना दिन हो रहा है, ये चीज़ आप लोग सही से निकाल करके भरिएगा, अन्यथा इसमें भी आप लोग का फॉर्म रिजेक्ट हुआ है। रिजेक्शन लिस्ट आप लोग के समझ है और इस रिजेक्शन लिस्ट का PDF भी आप लोग को उसी व्हाट्सएप ग्रुप में भेज दिया जाएगा। आप लोग देख लीजिएगा अपने से भी PDF कि किस किस कारण से फॉर्म रिजेक्ट हुआ है, वो गलती आप लोग नहीं कीजिएगा। अब इतने सारे जानकारी देने के बावजूद यदि आप लोगों का और भी कुछ रह जाता है प्रश्न तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, अन्यथा आप नंबर देख सकते हैं, इस नंबर पे आप लोग कांटेक्ट कीजिए। इसमें कॉल मत कीजिएगा प्लीज़। कॉल चूँकि अभी आप देखिएगा इस वीडियो को ना जाने सैकड़ों हज़ारों कैंडिडेट देखने वाले हैं और सभी को पर्सनली मोबाइल में बताना वो पॉसिबल नहीं है, तो आप लोग व्हाट्सअप में मैसेज कर दीजिएगा। आप लोग अपने परेशानी को व्हाट्सअप में मैसेज देखने के बाद हमारी टीम है वो आप लोगों से कांटेक्ट करके आप लोगों को सारी जानकारी बता दिया जाएगा। अन्यथा बहुत सारे कैंडिडेट का यदि एक जैसा प्रॉब्लम रहा तो वीडियो बना करके भी आप लोग को सभी को एक साथ बता दिया जाएगा। और साथ ही साथ फॉर्म भरने की तैयारी के साथ साथ आप लोग जैसा कि स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, पलामू चौकीदार भर्ती 2026 के लेकर के स्पेशल सफलता बैच आप लोगों के लिए स्टार्ट कर दिए गए हैं। कल से ही आप लोग के क्लासेस यहाँ पे स्टार्ट प्रारंभ हो जाएंगे, तो आप लोग इस क्लास से भी जुड़ करके अपनी तैयारी को धीरे धीरे गति देते रहिए। चूँकि एग्ज़ाम भी देखिए 20 दिन का जैसा समय दिया गया है, मात्र 20 दिन फॉर्म भरने के लिए। जहाँ तक इस मुताबिक देखा जा रहा है कि आप लोग का एग्ज़ाम है वो अगस्त माह में ही ले लिया जाएगा। और सिलेक्शन प्रोसीजर का बात करें तो सबसे पहले आप लोग का एग्ज़ाम होगा, उसके बाद आप लोग का दौड़ होगा। तो एग्ज़ाम पास करना बहुत ही ज़रूरी है और मेरिट के लिए 50 में से आप जितना अधिक से अधिक नंबर ला सकते हैं। अभी आप रामगढ़ का देख लीजिए, तुरंत 21 तारीख का जब आप लोग का फॉर्म भरने का तिथि समाप्त हो रहा है और 21 तारीख को ही उनका एग्ज़ाम होगा और 28 को दौड़ है। और ये चीज़ कब निकाला गया है, कल परसों उसका सारा चीज़ दे दिया गया है। तो देख सकते हैं कितना कम समय दिया गया उनको और सारा डेट जारी कर दिया गया। यहाँ तक कि फाइनल मेरिट लिस्ट कब जारी होगा उसका भी डेट दे दिया गया है। तो फॉर्म भरने के साथ साथ आप लोग ये मत भूल जाइएगा कि हम लोग को तैयारी करना है। देखिए फॉर्म तो सभी लोग भरेंगे, बट इसके लिए डेडिकेटेड में तैयारी बहुत कम ही लोग करेंगे और सिलेक्शन उन्हीं का होगा जो डेडिकेटेड वे में सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी करेंगे। तो यहाँ पे इन सारे फैसिलिटी आप लोग को दिए जा रहे हैं। देखिए PDF NOTES हो गया, PYQ session हो गया, CHAPTER WISE आप लोग के MCQ दिए जाएंगे। यहाँ पे आप लोग को वीडियो लेक्चर क्लासेस दिए जाएंगे, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी आप लोग को यहाँ पे दिए जा रही हैं।